चैत्र नवरात्र के दूसरे दिन मां ब्रह्मचारिणी की पूजा अर्चना की जाती है। विधि विधान से मां के दर्शन और पूजा अर्चना कर परिवार में सुख समृद्धि की कामना करते हैं। मां ब्रह्मचारिणी ध्यान, ज्ञान और वैराग्य की अधिष्ठात्री देवी है। साधक उनकी आराधना कर ज्ञान ध्यान के साथ वैराग्य प्राप्त कर सकते हैं। मां ब्रह्मचारिणी के हवन में सामग्री के साथ धूप, कपूर, लौंग, सूखे मेवा, मिश्री मिष्ठान, देसी की आहुति देकर पूजन किया जाता है। मां ब्रह्मचारिणी का उद्भव ब्रह्मा जी के कमंडल से माना जाता है, इसीलिए इनका नाम ब्रह्मचारिणी पड़ा। मां ब्रह्मचारिणी सरल स्वभाव वाली और दुष्टों को मार्ग दिखाने वाली है। भगवती ब्रह्मचारिणी के पूजन से भगवान शिव भी प्रसन्न होते हैं। इनके दाहिने हाथ में जप की माला व बाएं हाथ में कमंडल है। साधक यदि भगवती के इस स्वरूप की आराधना करते हैं तो उनमें तप करने की शक्ति, त्याग, सदाचार, संयम और वैराग्य में वृद्धि होती है। जीवन के कठिन से कठिन संघर्ष में वह विचलित नहीं होता है। देवी का मंदिर वाराणसी के कर्णघंटा क्षेत्र के सप्तसागर मोहल्ले में है। आज के दिन मां को सफेद चीज का भोग लगाना चाहिए और इस दिन गुलाबी या सफेद रंग के ही कपड़े पहनने चाहिए। मां ब्रह्मचारिणी का पूजन मिथुन और कन्या राशि के लिए विशेष फलदायी है।